नमस्कार स्वागत है आप सभी का The Ingredients विकी में और मैं हूँ आपके साथ प्रीतिनहार भारत में 6000 से भी जादा चावल की किसमें उगाई जाती हैं जिसमें सफेज चावल हमेशा से चर्चा का विशे रहा है सफेज चावल कच्चे चावल का अत्यदिक शुद रूप है जो दुनिया में सबसे जादा इस्तमाल होने के बावजूद सेहत के लिए इसे अच्छा नहीं माना जाता चोकर और अंकुरित समगरी को अगर डेली डाइट में लिया जाए तो वे काफी फाइदमन होती है और इनमें फाइबर के साथ साथ पोशक तत्व भी होते हैं जो सेहत के लिए लाबदायक होते हैं तो आज जानेंगे चावल की एक ऐसी किस्म के बारे में जो सफेद नहीं है और जिसका नाम है राजमुडी चावल राजमुडी चावल लाल चावल की एक किस्म है जो पहले विशेश रूप से करनाटक के मैसूर के वाडियार या महराजाओं के लिए उगाई जाती थी स्वस्त विकल्प है और इसका स्वाद थोड़ा अधिक सूश्क होता है यह चावल काफी लोपरी है क्योंकि इसमें फाइबर एंटियोक्सिदेंट और आइरन का अच्छी खासी मात्रा पाई जाती है ऐसा कहा जाता है कि जो लोग मैसूर के राजा को कर नहीं दे पाते थे उन्हें इसके बदले यानि की कर के बदले पोश्टिक राजमोडी चावल देने को कहा जाता था राजमोडी चावल बिना पॉलिश किया हुआ चावल होता है जो लाल और भूरे रंग के मिश्रन में होता है एक समय पर यह चावल काफी लोग प्रिय था क्योंकि बाद में स दोजाना के खाने में आज का लोग राजमोडी चावल का इस्तमाल भी करने लगे हैं बात करें राजमोडी चावल के हेल्थ बेनिफिट्स की तो पॉलिश की वे चावल की तुलना में इसमें अच्छा फाइबर होता है यह एंटियोक्सिडेंट फाइटो न्यूट्रेंट से भरपूर है एंटियोक्सिडेंट हमारे शरीर को संक्रमन और फ्री रेडिकल से बचाते हैं साथ ही राजमोडी चावल शरीर में हड्डियों को मजबूती प्रदान करने के लिए भी जाना जाता है क्योंकि इसमें लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी होता है बात करें इसके खाने की तो इसे डोसा इडली जैसे व्यंजनो में नियमित सफेद चावल से आसानी से बदला जा सकता है और इसके चावल के आटे का उप्योग रोटियां बनाने के लिए भी कर सकते हैं पुलाव हो गया फ्राइड राइस या इस तरह की चीजे में जो रोजाना आप चावल थोड़ा सा सक्त होता है तो यह थी जानकारी चावल की इस किस्म की जिसे कहते हैं राजमोडी चावल आज की वीडियो में इतना ही मिलेंगे अगली वीडियो में किसी नए इंग्रीडियन के साथ तब तक के लिए अलविदा